नमस्कार, yalsar.com पर आप सभी का स्वागत है। साक्षात्कार संख्या एक सौ चौबीस, 124। आज हमारे साथ हैं Sikar जिले के सांसद स्वामी सुमेधानन्द सरस्वती। स्वामी जी, साक्षात्कार के लिए समय निकालने बहुत बहुत धन्यवाद। तो शुरुआत तो करते हैं परिचय से, आपके श्रीमुख से।
Swami Sumedhanand Saraswati मेरा दीक्षित नाम है।
जी। जी।
और सन उन्नीस सौ इक्यावन में नवंबर में
जी।
मेरा जन्म हुआ।
जी।
उसके बाद मेरी शिक्षा पहले गांव में हुई।
जी।
गांव के बाद फिर रोहतक में मैंने हाई स्कूल किया। उसके बाद कॉलेज शिक्षा भी वहीं से प्राप्त की।
जी। गांव कौन सा था?
रोहतक जिले में बालंद गांव है, वहाँ पर मेरा जन्म हुआ और किसान परिवार में जन्म हुआ।
बालंद, अच्छा। जी।
उसके बाद फिर कॉलेज शिक्षा प्राप्त करने के बाद मन में एक संकल्प जागृत हुआ कि मुझे हमारी संस्कृति के बारे में सीखना चाहिए।
जी ज़रूर।
तो वेद, वेदांग, संस्कृत व्याकरण, साहित्य आदि का अध्ययन किया।
जी।
और साथ साथ में उसी अवधि में मैंने अध्यापन कार्य भी किया।
जी।
कॉलेज समय में और स्कूल के टाइम के ही अंदर ही मुझे ख़ासतौर से स्वामी ओमानंद महाराज से प्रेरणा मिली कि हमें अपनी संस्कृति के बारे में, देश के बारे में, सेवा भाव के बारे में काम करना चाहिए।
प्रेरणा जी।
वैसे स्कूल रोहतक के अंदर मैं जो पढ़ता था, वहाँ नियमित रूप से संघ की शाखा भी लगती थी।
जी। जी।
और परिवार का वातावरण आर्य समाज का वातावरण था।
जी।
नियमित रूप से रोहतक के अंदर दयानंद मठ नाम की एक संस्था आर्य समाज की है, वहाँ भी मेरा आना जाना था।
जी। जी।
उसके पास ही, रोहतक के पास ही स्वामी सत्यपति जी महाराज एक संस्था में रहते थे, उनसे मैंने योग सीखा।
अच्छा।
तो योग सीखना और आर्य समाज का संपर्क रहना, साथ में संघ की शाखा के अंदर भी जाना, इन दोनों का समन्वय जीवन में हुआ।
हम्म। जी। जी।
और उन्हीं का परिणाम था कि कॉलेज के बाद में मन में ये भाव आया कि मुझे अपने जीवन में कुछ भारतीय संस्कृति के बारे में करना चाहिए।
जी।
तो हिसार के अंदर गुरुकुल आर्यनगर है, वहाँ मैंने अध्ययन किया।
जी।
दयानंद मठ दीनानगर में अध्ययन किया, मैंने हरिद्वार में अध्ययन किया।
जी।
और अध्ययन के बाद में फिर सन उन्नीस सौ इक्यासी से निरंतर मैंने Rajasthan में कार्य क्षेत्र में प्रवेश किया।
जी।
और Rajasthan में कार्य क्षेत्र में हनुमानगढ़, गंगानगर से काम करते हुए मैं आर्य प्रतिनिधि सभा Rajasthan, जो हमारे आर्य समाज का प्रांतीय संगठन है, उसका महामंत्री हुआ।
जी। जी।
उसके बाद में फिर मैं वहाँ का प्रधान बना, अध्यक्ष बोलते हैं जिसको।
जी जी।
साथ ही हमारा जो आर्य समाज का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा, उसके सदस्य के रूप में, फिर उसके मंत्री के रूप में, फिर उसके कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में काम किया।
जी। जी।
इसी अवधि में मेरा अनेक राजनेताओं से संपर्क रहा, खासतौर से इमरजेंसी के दौरान चौधरी चरण सिंह, चौधरी देवीलाल, मधुली में और कई बहुत सारे नेता, कुंभाराम जी, दौलतराम सारण, प्रोफेसर केदार, भैरव सिंह शेखावत, इन लोगों से मेरा संपर्क हुआ।
काफ़ी बड़े नाम जी। जी।
माननीय शेखावत जी के संपर्क में आने से उन्होंने और कुंभाराम जी ने मुझे प्रेरित किया कि आपको Rajasthan में काम करना चाहिए।
जी।
तो राजनीतिक लोगों से मेरा बहुत पहले से संपर्क रहा, लेकिन मेरे जीवन का उद्देश्य था जन सेवा और महर्षि दयानंद के उद्देश्यों के अनुकूल वेद का प्रचार करना, प्रसार करना।
जी। उनको प्रचार। जी।
तो निरंतर मैं राजनीतिक लोगों के संपर्क में रहा, सामाजिक लोगों के संपर्क में रहा, समाज सेवी लोगों के माध्यम से मैंने गौ सेवा के क्षेत्र में काम किया।
जी।
और विनोबा जी ने सन उन्नीस सौ इक्यासी बयासी के अंदर एक मूवमेंट प्रारंभ किया था गौ हत्या के विरोध में।
जी।
उस समय बम्बई के अंदर एक आंदोलन हुआ, वहाँ उस आंदोलन में मैंने भाग लिया और उसमें भी हम जेल गए, लगभग एक महीना जेल में रहे, उसके बाद में हमें छोड़ दिया गया।
हम्म। जी। अच्छा।
तो इस प्रकार गौ सेवा, जेपी आंदोलन, इनमें सब में मैं सम्मिलित होता रहा।
शुरू से ही आपके हम्म।
आर्य समाज के क्षेत्र में भी बहुत सारे आंदोलन, शराबबंदी आंदोलन थे और थे, कई इसमें हिस्सा लेता रहा।
जी जी।
इसी दौरान माननीय मोदी जी से मेरा परिचय हुआ हरियाणा में, जिसमें वो प्रभारी थे उस समय, और वो मेरे किस्म से मान लीजिए राजनीतिक प्रेरणा स्रोत हैं, भैरव सिंह शेखावत और मोदी जी।
जी। जी। जी जी। जी।
Rajasthan में माननीय वसुंधरा जी ने से मेरा काफ़ी संपर्क रहा और उन्होंने मेरी सेवाओं को देखते हुए मुझे एक दिन बुलाया, जयपुर जयपुर बुला करके कहा कि स्वामी जी हम चाहते हैं कि आप Sikar से चुनाव लड़ें।
जी। हम्म। जी जी। जी। जी।
उसके कुछ दिन बाद ही माननीय मोदी जी से अहमदाबाद में मिलना हुआ और उन्होंने भी मुझे कहा कि आपको Sikar से चुनाव लड़ना है, हमें Sikar की सीट निकालनी है।
जी। जी।
तो इस प्रकार से राजनीतिक क्षेत्र में आने का मौका मिला और मैं समझता हूँ कि राजनीतिक क्षेत्र में आकर के मैंने मेरे क्षेत्र में जो चुनाव के समय में जो वायदे किए थे, खासतौर से एक वायदा था मेडिकल कॉलेज का, दूसरा रेलवे का, तीसरा यहाँ स्पोर्ट्स की गतिविधियों को बढ़ाने का, तो तीनों वायदे मेरे पूरे हो चुके हैं।
जी। हम्म। जी। जी। वो होता दिख रहा भी है, हाँ। जी।
मेडिकल कॉलेज की स्वीकृति आ गई है, उसका बजट स्वीकृत हो गया है, एमओयू हो चुका है सरकार के साथ में, कुछ ही दिनों में कंस्ट्रक्शन का काम चालू हो जाएगा।
जी। जी।
और ये मेडिकल कॉलेज इस क्षेत्र के विकास में एक बहुत बड़ी धरोहर होगा।
जी जी।
रेलवे के क्षेत्र में मैंने एक बात कही थी कि हम ब्रॉडगेज बनाएंगे, तो ब्रॉडगेज के क्षेत्र में हमारा Sikar से लुहारू का ट्रैक चालू हो गया, उस पर ट्रेन भी चालू हो गई।
हम्म। जी। अच्छा।
चूरू से Sikar का जो ट्रैक है वो दो महीने में कंप्लीट हो जाएगा और Sikar जयपुर का ट्रैक डेढ़ साल में कंप्लीट हो जाएगा।
जी। जी जी।
तो मैं समझता हूँ कि मैंने जो वायदे किया था रेल के क्षेत्र में, वो भी मैंने पूरा कर दिया।
जी। पूरे कर दिए।
दैनिक ट्रेन ने अभी पंद्रह जून से पहले पहले हमारी दिल्ली के लिए चालू हो जाएगी।
जी।
माननीय मंत्री जी से मेरी बात हो चुकी है, अधिकारियों से बात हो गई है।
जी जी।
तीसरा मेरा जो मैंने आपको बताया कि मैं चाहता था कि Sikar में खेल के क्षेत्र में कुछ विशेष काम होने चाहिए।
जी।
यहाँ बावड़ी के अंदर लड़कियों की हॉकी की एक एकेडमी चलती है जो साई के द्वारा स्पोर्ट्स काउंसिल ऑफ इंडिया के माध्यम से वो बंद पड़ी थी।
हम्म हम्म जी। अच्छा।
तो मैंने उसमें प्रयास किया और हमारे अन्य साथियों ने भी प्रयास किया और उसका परिणाम ये निकला कि वो एकेडमी चालू है, जहाँ हमारी बेटियाँ खेलती हैं और उन बेटियाँ राष्ट्रीय स्तर तक उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया हॉकी के क्षेत्र में।
जी। चालू। किया। जी।
Sikar में जो स्टेडियम है, जिला स्टेडियम, उसके अंदर भी वहाँ इंडोर बना हुआ है।
जी जी। जी।
मैं जब इंडोर स्टेडियम के इंस्पेक्शन के लिए, स्टेडियम के इंस्पेक्शन के लिए गया तो मैंने वहाँ देखा कि वहाँ का जो नीचे लकड़ी का ट्रैक बना हुआ था वो पूरा दीमक से खराब हो चुका था।
हम्म हम्म, निकला हुआ था। हम्म हम्म।
राज्य सरकार के माननीय खेल मंत्री से मिलकर के पचास लाख रुपए स्वीकृत करवाए, जिसमें दस लाख रुपए वहाँ उस पर खर्च हुए और बाकी और भी ट्रैक आदि के विकास के काम हुए।
जी। जी जी।
तो अभी तीन कोच वहाँ पर काम करते हैं। Sikar में एस के स्कूल के अंदर बास्केटबॉल का ग्राउंड था, लेकिन वो खंडित हो चुका था।
जी हाँ।
वह मैंने पंद्रह लाख रुपए दे करके उसको ट्रैक को नया बनवाया है और और भी सुविधाएं वहाँ पर, ड्रेसिंग रूम है, साथ में शौचालय आदि हैं, बाथरूम आदि की सारी सुविधाएं।
जी। करवाएं।
यहाँ मेरे आश्रम के सामने ही Piprali के अंदर खेल स्टेडियम, ग्रामीण खेल स्टेडियम का प्रावधान आया।
जी।
इसको भी हम काम करवा रहे हैं। इसके बाउंड्री वाल का आधा काम हो चुका है और अभी इसमें विकास के काम होंगे।
जी।
अभी मेरा उद्देश्य है कि जिला स्टेडियम के अंदर एक अच्छा इंडोर स्टेडियम बने। उसमें माननीय खेल मंत्री विजय गोयल जी ने कहा है कि जितना पैसा आप लोग जुटाएंगे उतना हम देंगे।
देंगे।
तो वो भी मेरा विचार है कि साल भर के भीतर भीतर हम उस काम को करेंगे।
ये तो काफ़ी काम हो गया स्वामी जी।
तो इस प्रकार से मैंने जो काम किए, मैंने जो वचन दिए थे वो दिए थे।
करते रहे।
इसके अतिरिक्त बहुत सारे काम हैं, जैसे हाईवे के ऊपर दो पुलिया, गोटी के अंदर दो साल तक वहाँ कांग्रेस के लोग धरने पर बैठे रहे।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
स्टेट में भी उनकी गवर्नमेंट थी, सेंटर में उनकी गवर्नमेंट थी, लेकिन उसके बावजूद भी उस काम को नहीं करा पाए।
नहीं कर पाए।
मैं माननीय गडकरी जी से मिला और गडकरी जी ने तुरंत सात करोड़ का बजट स्वीकृत किया, वो काम हो गया।
हम्म।
उसमें लगभग बीस गाँवों को उसका लाभ मिलेगा।
जी।
ठीक इसी तरह से लक्ष्मणगढ़ के अंदर एक अंडरपास की समस्या थी, वहाँ भी गडकरी जी से मिला और उसका भी साढ़े सात करोड़ रुपये स्वीकृत हो गया, वो काम चालू है।
जी। जी हाँ वो-
बैरूपुरा के अंदर अंडरपास से स्कूल एक तरफ था, गांव एक तरफ था, तो वो अंडरपास है। हाईवे की दृष्टि से अभी माननीय गडकरी जी, माननीय मुख्यमंत्री जी जब सालासर आए तो उन्होंने घोषणा की थी हनुमान अपने सालासर से लेकर के और लक्ष्मणगढ़ होकर के नवलगढ़ के लिए एक हाईवे में मिलेगा।
जी। जी।
Sikar सालासर के रोड का चौड़ाकरण होगा, वो मेगा हाईवे के रूप में आएगा।
जी जी। अच्छा।
तो सड़कों की दृष्टि से, रेलवे की दृष्टि से, स्वास्थ्य की दृष्टि से, स्पोर्ट्स की दृष्टि से हमने जो वायदे किए थे वो सारे वायदे हमने पूरे किए।
काफ़ी आधारभूत काम हुआ। जी। स्वामी जी एक छोटा सवाल है कि एक सांसद को मिलने वाली सुविधाएं, मूलभूत सुविधाएं जिनमें कि वेतन मानदेय और सचिव जो सहायक जो होता है उसके बारे में बताना चाहेंगे?
लोगों के मन में एक भ्रांति है और वो भ्रांति है कि सांसद को पता नहीं कितना क्या कुछ मिलता है, लेकिन सांसद को जो कुछ मिलता है हमारी सैलरी के रूप में हमें पचास हज़ार रुपये मिलता है, तीस हज़ार रुपये हमें मिलता है कर्मचारी रखने के लिए और पंद्रह हज़ार रुपये हमें मिलता है स्टेशनरी के लिए, पंद्रह हज़ार रुपये मिलता है हमें अपने लोकल छोटे मोटे खर्चे चलाने के लिए।
जी। <laughs> पचास हज़ार, ठीक। जी। जी।
तो कुल मिलाकर के ये सारा लगभग एक लाख नौ हज़ार रुपये बनता है।
सांसद निधि कितनी होती है फिलहाल?
सारा टोटल मैंने बता दिया आपको।
अच्छा।
सांसद निधि पाँच करोड़ रुपये मिलता है, लेकिन आपने व्यक्तिगत सुविधाओं की बात की है तो ये एक सांसद को अपने खर्चों के लिए मिलता है।
पाँच करोड़ होती है। हाँ हाँ, व्यक्तिगत, हाँ हाँ। जी।
इसमें यह प्रावधान भी है कि दस दिन के लिए सांसद स्थानीय पूल से गाड़ी ले सकता है अपने काम के लिए, लेकिन स्थानीय पूल की हालात ये है कि वहां पर उनके पास गाड़ियां नहीं है।
अच्छा। नहीं है।
तो पिछले बार जब अशोक गहलोत की सरकार थी उसमें प्रावधान हुआ था भाई पच्चीस हज़ार रुपये हम सांसद को इस रूप में देंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि वर्तमान काल के अंदर हमारे जितने भी सांसद हैं उन सांसदों को ये सुविधा भी नहीं मिली।
नहीं है। हम्म।
तो सांसदों को मात्र केवल एक लाख नौ हज़ार रुपये मिलता है। और मैं अपना व्यक्तिगत बात कर रहा हूँ आपको कि हम जो ट्रेवलिंग करते हैं, जिस तरह से चलते हैं, एक लाख रुपए महीने का तो हमारा केवल मात्र तेल खर्च होता है।
जी। जी। जी।
तो वर्तमान में हमारे जो राजनीतिक क्षेत्र में जो लोग काम करते हैं उनसे जो लोग कई बार बात करते हैं, साहब सांसदों को ये मिलता है, ये मिलता है, हर सांसद अपनी जेब से पैसा खर्च करके सेवा कर रहा है, क्योंकि सेवा का क्षेत्र है।
जी जी। जी हाँ हाँ। है।
जहाँ तक सांसद निधि की बात है, पाँच करोड़ रुपये मिलता है।
जी।
विधायकों के मुकाबले में हमें वो भी कम मिलता है, क्योंकि एक विधायक को सवा दो करोड़ रुपये पैसा मिलता है।
हम्म।
मेरे लोकसभा क्षेत्र में और हमारे Rajasthan के प्रत्येक लोकसभा क्षेत्र में आठ विधायक हैं, तो उनके टोटल पैसे को अगर हम जोड़ते हैं तो अठारह करोड़ बनता है।
आठ। सोलह। <laughs> बहुत काफ़ी
तो विधायकों का मेरे लोकसभा क्षेत्र का अठारह करोड़ और हमारा एक सांसद का पाँच करोड़। तो कई बार ये अपेक्षा रखते हैं हमारे जो क्षेत्र की जनता है कि जितना भी पैसा विधायक दे रहा है उतने सांसद को देना चाहिए, लेकिन हमसे साढ़े तीन करोड़ रुपया विधायक को मिलता है।
काफ़ी कम है। जी।
विधायक और भी सड़कें विधायकों की सहमति से बनती हैं।
जी जी।
फिर भी हमारा जो काम है सांसद का वो केंद्र सरकार से संबंधित है, राज्य सरकार से संबंधित भी है।
जी। जी।
हम प्रयास करते हैं कि अधिक से अधिक काम किया जाए।
जी। स्वामी जी, दैनिक जीवन में तालमेल कैसे बैठा पाते हैं? क्योंकि आप वैसे भी व्यस्त आदमी थे पहले, यहाँ सामाजिक जागरूकता में लोगों से मिलना,
व्यक्ति के निर्भर करता है उसकी दिनचर्या पर।
अब सांसद बनने के बाद।
तो मेरा ये प्रयास रहता है, मैं नित्य प्रति सुबह लगभग चार साढ़े चार बजे उठ जाता हूँ। अधिक से अधिक कभी रात्रि को बारह एक बज जाए तो पाँच बजे हो जाते हैं।
ब्रह्म मुहूर्त में। हम्म हम्म।
सुबह उठ करके थोड़ा सा जलपान करके फिर मैं घूमता हूँ। उसके बाद मैं भ्रमण करने के बाद कुछ योग प्राणायाम मेडिटेशन करता हूँ।
जी। हम्म।
उसके बाद लोग आ जाते हैं सुबह सुबह, क्योंकि ये क्षेत्र मेरा यहाँ कर्मचारी बहुत हैं और कर्मचारियों को सात बजे या साढ़े सात बजे या दस बजे ड्यूटी पर जाना होता है तो ख़ासतौर से वो लोग आ जाते हैं तो मैं सात से आठ लोगों को सुनता हूँ।
जी। जी जी। जी। जी।
उसके बाद फिर आधे घंटे के लिए अपना अल्पाहार और ये चीज़ करके फिर लोगों को सुनता हूँ जब आश्रम में रहता हूँ।
जी जी।
बाद में जब भी मैं यहाँ होता हूँ, क्षेत्र में होता हूँ तो मैं दो घंटे कार्यालय में बैठता हूँ। Sikar में कलेक्ट्रेट के अंदर अटल सेवा केंद्र के ऊपर मेरा कार्यालय है, वहाँ बैठता हूँ।
जी।
जब कार्यक्रम होते हैं क्षेत्र में, फील्ड में, तो मैं कार्यालय में नहीं बैठ पाता हूँ, फील्ड में कार्यक्रम होते हैं।
जी। जी।
तो मैं समझता हूँ कि हमारा, मेरा तो जीवन का उद्देश्य सेवा है, कोई राजनीतिक इस प्रकार की अभिलाषा नहीं है, कोई पारिवारिक झंझट नहीं है, किसी प्रकार की कोई अपेक्षाएं नहीं है।
पूर्ण रूप से। नहीं। जी। नहीं है। जी।
तो यही मेरा एक भावना है कि मैं इस राजनीतिक क्षेत्र में आया हूँ तो राजनीति के माध्यम से भी कुछ सेवा कर सकूँ, अपना
तो भी सेवा है। सेवा। स्वामी हाँ देश के सब जी जी।
जो देश का एक भाव है मेरा, वो मैं उसको पूरा कर सकूँ।
स्वामी जी कोई संपर्क करना चाहे तो आपसे संपर्क सूत्र छोड़ना चाहें, कोई बताना चाहें?
मेरे हमेशा मोबाइल केवल रात को 10 बजे से लेकर सुबह 8 बजे तक फ़ोन मेरे बंद रहते हैं, उसमें मेरे बेसिक टेलीफोन चालू रहते हैं।
जी। जी।
दो टेलीफोन यहाँ पर बेसिक हैं, मेरे दो मोबाइल चालू रहते हैं, मेरे साथ मेरे जो कार्यकर्ता रहते हैं उनके पास मोबाइल रहते हैं।
जी। हम्म जी।
और मैं समझता हूँ कि जो भी फ़ोन आते हैं, कई बार फ़ोन की बहुत अधिकता हो जाती है, क्योंकि मेरे 18 लाख से अधिक वोटर हैं और मैं आर्य समाज का अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष रहा हूँ।
जी। जी जी।
मेरा हरियाणा से संपर्क है, मेरा पंजाब से संपर्क है, Rajasthan से संपर्क है, पूरे देश से संपर्क है। तो समथिंग 2-4 लाख आदमी और भी मेरे संपर्क में होंगे।
जी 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 जी।
तो इतना व्यापक संपर्क होने पर नित्य प्रति मेरे पास आने वाले टेलीफोन की औसत ढाई सौ और तीन सौ पड़ती है।
स्वामी जी एक छोटी सी बात, जिस तरीके से मैं मैं किसी के रेफरेंस से नहीं है आपके पास, आपसे सीधी बात हुई और आपने सहजता से टाइम दे दिया, तो इसी तरीके से उम्मीद करता हूँ कि आम जनता को भी वैसे समय मिलता है।
मेरे पास में जो भी लोग आते हैं उनकी पीड़ा को सुनता हूँ और मुझे लगता है कि इसको, इसके लिए मुझे अधिकारियों को कहना चाहिए, तो मैं अधिकारियों को आदेशित भी करता हूँ, उनसे निवेदन भी करता हूँ, उनको लिखित में भी देता हूँ कि इस व्यक्ति का समस्या समाधान किया जाना चाहिए।
जी। जी। जी।
राज्य सरकार के लेवल पर यदि कोई दिक्कत का समाधान संभव होता है तो हमारे माननीय मंत्रियों से मैं निवेदन करता हूँ, माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन करता हूँ, और केंद्र सरकार को कोई मैटर होता है तो केंद्र सरकार के मंत्रियों के संदर्भ में उनके पास पत्र भेजते हैं और समय समय पर उनसे मिलते हैं।
जी। जी।
तो मेरा यही है कि सीधा कोई भी भाई कभी भी आए, कोई मेरे सामने दिक्कत नहीं है, मैं उनके साथ में किसी प्रकार का कोई भेदभाव पक्षपात नहीं करता हूँ, क्योंकि जब तक आदमी चुनाव लड़ता है तब तक वो दल का है, चुनाव लड़ने के बाद में जन का है।
जी। जी। नहीं जी। हाँ। जन का सही बात है।
तो सांसद, विधायक या मंत्री जो भी हैं, जो जनप्रतिनिधि हैं, वो सबके होते हैं और सबके हित में उनको काम करना चाहिए।
जी। जी।
स्वामी जी अंतिम सवाल है कि अपने अनुयायी, अपने जो कर्मचारी हैं, जो आपके कार्यकर्ता हैं, उनके लिए संदेश जिसमें कि उनमें अच्छा जीवन कैसे जिए और योग, जैसे आप यो, योगी भी हैं तो रोगमुक्त जीवन जीना है ना उन्हें, और परिवार में कलह भी नहीं हो, ठीक है, अच्छा आसानी से जीवन चले, इसके लिए एक छोटा संदेश।
मैं मेरे क्षेत्र के और मेरे प्रांत के और देश के प्रत्येक नागरिक से सदैव एक बात कहता रहता हूँ।
जी।
मेरे जीवन में हजारों युवक मेरे जीवन में आए हैं, लाखों युवक मेरे जीवन में आए हैं, मेरे साथ में आए हैं।
जी। जी।
मैंने प्रयास किया है कि अब तक शायद हजारों की संख्या उन नौजवानों की हो सकती है जिनको मैंने प्रेरित किया समाज सेवा के लिए, शिक्षा के लिए, क्योंकि मेरे दो क्षेत्र मुख्य रूप से रहे हैं।
जी। हम्म।
आर्य समाज का क्षेत्र तो रहा ही है, जहाँ सामाजिक कुरीति का उन्मूलन और वैदिक संस्कृति का प्रचार वो मैंने पूरे देश में और विदेशों में घूम करके किया।
जी। वो वो प्रमुख प्रमुखता है वो। जी।
लगभग पैंतीस चालीस देशों में, चालीस बयालीस देशों में बाहर गया हूँ।
जी। जी जी।
भारत में भी, भारत का शायद ही दो तीन प्रांतों को छोड़ करके, पूर्वांचल के दो तीन प्रांत छोड़ करके मैं पूरे देश में गया हूँ।
जी।
हमेशा मैं युवा पीढ़ी से एक बात कहता हूँ कि जब तक हम व्यसन मुक्त जीवन नहीं जिएंगे, हम आत्म सुख प्राप्त नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते।
व्यक्ति अध्यात्म और विज्ञान दोनों को साथ लेकर के चलेगा तो उसके जीवन में पूर्णता आएगी।
पूर्णता आएगी, हाँ।
अध्यात्म इसलिए जरूरी है उससे आत्म सुख मिलेगा, विज्ञान इसलिए जरूरी है कि उससे सामाजिक जो संसाधन है, सांसारिक संसाधन विज्ञान से प्राप्त होंगे।
जी। जी। जी।
तो साधन और साध्य, साधना दोनों प्राप्त होंगे तब साध्य की प्राप्ति होगी।
दोनों को मिल जी होगी।
तो साध्य प्राप्ति के लिए साधना भी जरूरी है, साधन भी जरूरी है, लेकिन साधन प्राप्ति के लिए कभी भी अनुचित साधनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
जी।
ईमानदारी से, परिश्रम से जो साधन प्राप्त हो उन्हीं से लक्ष्य प्राप्त करना चाहिए। तो व्यसन मुक्त जीवन हो, नित्य प्रति ध्यान योग करें, उससे मानसिक संतुलन रहता है, बौद्धिक विकास होता है, आत्मा को प्रसन्नता मिलती है और तनाव से व्यक्ति मुक्त रहता है।
साधक आत्मबल ऊंचा होना। जी। जी। ठीक है स्वामी जी, आपने समय दिया, आप व्यस्त आदमी हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करता हूँ कि आप समाज में यूं ही रोशनी बिखेरते रहें और जो ये कुरीतियाँ हैं उनका उन्मूलन यूं करते रहें, और समय मिला तो आपसे और भी साक्षात्कार लेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद।